हे my YouTube family, सभी को मेरा नमस्कार। तो मैं फिर से एक नए वीडियो और नए टॉपिक के साथ आ चुकी हूँ, जो कि आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप लोगों को मैं इस वीडियो में क्लियर करूँगी कि आप लोग एग्ज़ाम कैसे लिखिए पेपर, कैसे आपका पेपर अच्छा जाने जाएगा, वो चीज़ मैं आइडिया दूँगी अपने तरह से, जैसे मैं एग्ज़ाम में करती थी वैसे वैसे पूरा बताऊंगी। बहुत सारे बहुत सारे नहीं, लगभग सारे वीडियो का टॉपिक तो अपलोडेड हो चुका था, बस एक दो पॉइंट थोड़ा बहुत छूटा था, जैसे कि patrkarita का उद्भव और विकास मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, पर उसका जो युग था वो मैं कंप्लीट नहीं करा पाई हूँ, तो वो मायने भी नहीं रखता। आप उसको खुद से बना के भी लिख सकते हैं, जो कि मैं आगे वीडियो में आपको बता रही हूँ कि आप कैसे लिख सकते हैं। तो जो जैसे भारतेंदु युग था, ये आरंभिक युग था, ये सब युग जो नहीं हो पाया मेरे से, और सोची थी कि मैं आज वीडियो डालूंगी, लेकिन कल मेरे बेटे का मुंडन था, जैसे कि आप लोग पिक्चर में देख चुके होंगे, तो बहुत ज़्यादा हरासमेंट हो चुका है, बहुत तबीयत भी सही नहीं लग रहा और बेटी भी थोड़ा सही नहीं है, तो उसके वजह से टाइम नहीं दे पा रही हूँ। तो इसलिए मैं सोची कि मैं कितना टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ, क्योंकि कल तो आप लोगों का एग्ज़ाम भी है, तो मैं टाइम निकाल के पर्सनली आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रही हूँ, ताकि आपका कुछ इससे हेल्प हो जाए और आप लोग फटाफट दिमाग लगा के अभी आप रात भर में या अभी से लेकर आप लोग अच्छे से कल के पेपर के एग्ज़ाम की तैयारी कर ले। ये वीडियो सिर्फ आपका कल का पेपर नहीं, आगे का भी पेपर में हेल्प करेगा ये आइडिया आपको। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले फिर से एक बात कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्यारे प्यारे कमेंट कीजिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप लोग का एग्ज़ाम ख़त्म होने से पहले मेरा वन के से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो जाए, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ आप लोगों के लिए और आप लोगों को भी समझ में आ रहा होगा। तो चलिए फिर ना बकबक नहीं करते हैं ज़्यादा, शुरू करते हैं, टॉपिक पे आते हैं। तो जैसे कि आज का हमारा जो टॉपिक है कि हम लोग ये patrkarita पेपर है उसको कैसे लिखेंगे ताकि हम लोगों का अच्छा मार्क्स आ पाएगा। तो पहले तो आप ये जान लीजिए, अभी तक मैं सब वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, जो लोग वीडियो नहीं देखे हैं वो जाके पूरा वीडियो सारे देखे, खोजे patrkarita, फिर से आपका खेल patrkarita, patrkarita के उद्भव विकास, patrkarita की परिभाषा, महत्व, स्वरूप, ये सारे अपलोड हो चुके हैं। आप ये वीडियो अगर आप सारा देख लिए और सारा टॉपिक आपका क्लियर हो चुका है जितना मैं बताई हूँ, और हमेशा मैं हर वीडियो में क्लियर करते गई हूँ कि मैं अगर दो शब्द बता रही हूँ तो उसका आप चार शब्द बनाइए खुद से, क्योंकि मैं बिल्कुल अपना भाषा में समझाती हूँ ताकि आप खुद से उसमें जोड़ के ऐड करके और लिख पाएंगे।
तो अगर आपका वो सारा वीडियो क्लियर हो चुका है तो आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा, कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। अब आया, मैं कमेंट के हिसाब से बताती हूँ। मुझे कमेंट आ रहा था कि मैम आप सारे युगों के बारे में बता दीजिए, कोई आ, कमेंट कर रहे थे कि चार पाँच पॉइंट बता दीजिए। तो देखिए बता तो ज़रूर सकती हूँ, मैं बता भी देती, पर टाइम नहीं है आप लोगों का, कल एग्ज़ाम है। तो इसको क्या करना, मेरे से भी क्या होता था उतना लंबा लंबा याद करना पॉसिबल नहीं होता था, मैं खुद ही याद नहीं कर पाती थी। आ, मेरी बेबी उस टाइम पेट में थी तो बहुत हार्मोनल चेंजेस की वजह से अच्छा नहीं फील होता था। तो क्या होता था कि जैसे कि आप जब आप देखे होंगे कि patrkarita के उद्भव और विकास में पढ़ाई हूँ तो लास्ट में जो टॉपिक छूटा था कि मैं बोली थी कि नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी तो बताऊंगी, आरंभिक काल था, भारतेंदु युग था, द्विवेदी युग था, ये सारे। तो आप ये सारे पॉइंट ना लिखे, आप खुद से पॉइंट बना सकते हैं। जैसे कि पहले तो आप शुरू में जितना उसके बारे में जानते हैं उद्भव और विकास उतना पहले लिख डालिए। आपको लास्ट में जब आपको कुछ समझ में ना आए तब आप इस युग युग में जाइए, नहीं तो आप जितना हम वीडियो में बताएं आप उतना भी लिख दीजिएगा तो आपको तो ईजिली पाँच छः पेपर ले लेगा। अगर आपको और लिखना है तो आप और ऐड कर सकते हो। कैसे, जैसे कि आरंभिक काल होता है बुक के हिसाब से, तो आप लिख सकते हैं शुरुआती काल, मतलब शुरू में जब patrkarita का जब शुरुआत हुआ था तो उस समय patrkarita का विकास में क्या क्या चेंजेस था, क्या हुआ था जब शुरू में patrkarita लॉन्च हुआ या उसका नाम आया। तो उस वीडियो में देखे होंगे उद्भव और विकास में मैं क्लियर की थी कि जैसे शुरू में जब patrkarita छापना शुरू हुआ तो उसके बाद पैसा की कमी की वजह से patrkarita छापना बंद हो गया था, फिर कुछ सालों बाद फिर से शुरू हुआ था। तो वो सारे में मैं बताई हूँ उस वीडियो में कि कौन सा patrkarita सबसे पहले आया था, उसके बाद फिर कौन सा आया। तो वो वीडियो देखिएगा तो आपका क्लियर हो जाएगा वो टॉपिक, आपको जो याद उसी को आपको इस युग में, मतलब शुरुआती युग, मतलब जब वो शुरू हुआ था patrkarita तो, तो उस युग में वो सारे बातों को आपको लिख देना हेर फेर करके, ठीक है। तो आपका एक युग यहाँ पे क्लियर हो गया। अब आप शुरुआती लिख दिए और आप अगर बीच का लिखना चाहते हैं तो उसमें आप लिख सकते हैं पूर्व मध्य युग, मतलब पूर्व मध्य नहीं सॉरी सिर्फ मध्य युग, मतलब कि बीच में कैसा patrkarita का कंडीशन था, उसका विकास में क्या क्या चेंजेस आया था, जो कि मैं वीडियो में क्लियर करा चुकी हूँ। तो वो सारे को आप खुद से अपने भाषा में निचोड़ बना के लिख लें। फिर आप लिखिए सबसे तीन युग बनाइए, बहुत होगा टॉपिक। एक हो गया आपका शुरुआती युग, दूसरा हो गया मध्य युग और तीसरा आप लिखिए आरंभिक युग, सॉरी आधुनिक युग, मतलब अभी का युग जो है, अभी कैसे patrkarita में क्या क्या चेंजेस है वो चीज़ आप लिखिए। तो अभी वाला में तो आप बहुत ज़्यादा लिख सकते हैं खुद से कि अभी patrkarita में बहुत विकास आ चुकी है, बढ़ोतरी हो चुकी है, इंटरनेट के माध्यम से कहाँ से कहाँ क्षणों भर में लाइव सब देखता है, सुनता है, तुरंत कल अगर कुछ हुआ हो तो न्यूज़पेपर में कल हमें पता चल जाता है कि ऐसा कुछ हुआ, ये हुआ। तो अभी आधुनिक युग में क्या क्या patrkarita में विकास हुआ है, क्या क्या उसमें जुड़ा है, वो सारे चीज़ों को आप पूरा अच्छे से लिख सकते हैं। तो आप शुरू में क्या लिखिएगा, शुरुआती युग, फिर दूसरा में पॉइंट बनाइएगा मध्य युग, बीच में इसमें क्या क्या चेंजेस आया थोड़ा बहुत वो, और फिर अभी का आधुनिक युग, अभी क्या क्या चेंजेस आया है patrkarita में, कितना विकास किया है, कैसे किया है, वो सारे को अपने भाषा में लिख लीजिएगा। तो जो लोग वीडियो नहीं देखे हैं उद्भव और विकास, वो जाके ज़रूर देखिए, और जो देखे वो फिर से देखिए, क्योंकि जो अभी मैं बता रही हूँ वो वीडियो आप जब देखिएगा तब आपका पूरा तरह से क्लियर होगा कि हाँ मैम ऐसे ऐसे बना के युग लिखने बोल रही है। तो आप लोग सारे वीडियो को ज़रूर देखिए। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट आपका कि कमेंट आता है कि patrkarita में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए कोई भी पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाता है ये मायने नहीं रखता है। आपका अगर सिलेबस में इकाई फोर होता है, इकाई फोर में जो जो पढ़ना है और आप सब कंप्लीट कर चुके हैं। इकाई फोर होता है उसमें दो चार मतलब टॉपिक होता है। अगर इकाई फोर में आप तीन इकाई भी अच्छे से कंप्लीट किए, एक नहीं कर पाए तो आपका एग्ज़ाम फिर भी अच्छा जाने वाला है। क्योंकि देखिए आपका शुरू में आता है चार क्वेश्चन लॉन्ग टाइप जो बीस मार्क्स का होता है I think, तो उसमें से आपको दो बनाना होता है और चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो चारों चार इकाई से पूछे जाते हैं। तो अगर आपका दो इकाई अच्छे से कंप्लीट है तो आप आराम से, जैसे कि मान लीजिए आपका खोजी patrkarita आ गया, खेल patrkarita आ गया दूसरा क्वेश्चन, फिर तीसरा आ गया आपका patrkarita का परिभाषा, फिर चौथा आ गया patrkarita का विकास और स्वरूप, ये सारे। तो आपका अगर आप चारों टॉपिक आपका कंप्लीट है तो बहुत अच्छा। अगर गलती से एक दो का टॉपिक अच्छे से आपका नहीं हो पाया है कंप्लीट और कुछ अच्छे से हो तो आप उसी क्वेश्चन को बनाइए अच्छे से। और ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ पूछा कि खोजी patrkarita क्या, तो आप डायरेक्ट खोजी patrkarita लिखना शुरू कर दीजिएगा, ऐसा नहीं है। आपका खोजी patrkarita है और आप वो क्वेश्चन जा रहे हैं बनाने, तो पहले आप कुछ patrkarita के बारे में कुछ लिखिए। देखिए patrkarita लिखिए, डैश दीजिए, उसकी परिभाषा टाइप उसके बारे में समझाइए, फिर उसके बाद फिर खोजी पत्रिका पे आइए, फिर उसके बारे में पूरा डिटेल्स से लिखिए जितना मैं बताई हूँ। अगर आप बीच बीच में कुछ पॉइंट बना पाते हैं लास्ट में, मतलब कि खोजी patrkarita पॉइंट दिए उसके बाद बहुत उसके बारे में लिख लिए, फिर उसका आप पॉइंट बना के लिख सकते हैं कि खोजी patrkarita होने की फ़ायदा क्या है, इसकी फ़ायदा क्या है। ये एक पॉइंट बन गया। खुद से पॉइंट बनाना है आपको, बुक वाला पॉइंट ज़रूरी नहीं कि आप बुक वाला ही कॉपी कीजिए, आप खुद से बना के लिखिए। मैं ऐसा ही करती थी कि patrkarita का होना आवश्यक क्यों है, ये एक पॉइंट बना। अब इसके बारे में लिखिए कि क्यों आवश्यक है, आपको क्यों आवश्यक लगता है, अपना राय दीजिए वहाँ पे। फिर आप लिखिए कि पत्रकारी, खोजी patrkarita होने के फ़ायदा क्या है, मतलब इसका जो लाभ क्या मिलता है लोगों को, तो वो भी आप लिखिए कि खोजी patrkarita होने से जो दबा हुआ राज रहता है, आज की दुनिया में जो लोग झूठलाते हैं, तो खोजी patrkarita लोग सच को सामने लाते हैं दुनिया के सामने, इसका ये फ़ायदा है, तो किसी को न्याय मिल पाता है, ये सारे आपका क्लियर होगा।
तो आप एग्ज़ाम में घबराना नहीं है, आप जितना दिमाग लगाइएगा ना खुद से तो उतना अच्छा आपका एग्ज़ाम जाएगा, पेपर कम पड़ जाएगा लेकिन आपका लिखना कम नहीं पड़ेगा। तो इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है कि पूरा हम नंबरिंग बाय याद करें, इसके युग क्या था, ये क्या था, वो क्या था। नहीं, आप खुद से पॉइंट बनाइए। आप अपना पॉइंट खुद से बनाइएगा उतना अच्छा आप लिख भी पाइएगा और जो कॉपी चेक करने वाला होगा वो भी बोलेगा बच्चा खुद से लिखा है, खुद से पॉइंट भी बनाया है, बुक वाला पॉइंट कॉपी नहीं किया है। और कोई आपका पॉइंट ख़राब नहीं होगा, अच्छा पॉइंट होगा। आप अच्छा अच्छा पॉइंट खुद से उठाइए और उसका आंसर दी दीजिए। तो ये हो गया। अब अब ऑब्जेक्टिव में पूछता है दस क्वेश्चन, तो ऑब्जेक्टिव में मैं, मैं वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। एक पर्सनली सिर्फ ऑब्जेक्टिव का वीडियो अपलोड हो चुका है, जो लोग देखे होंगे उन्हें पता होगा, जो लोग नहीं देखे होंगे वो लोग भी देखे। और जो लॉन्ग टाइप मेरा जितना भी patrkarita टॉपिक पे वीडियो बनाई हूँ, खोजी patrkarita, खेल patrkarita, स्वरूप, महत्व, परिभाषा, ये सारे सब में मैं ऑब्जेक्टिव भी क्लियर करते गई हूँ। जहाँ जहाँ मुझे लगा है कि ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है वहाँ मैं मैं हिंट कर दी हूँ कि आपका ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, आपको इसको ध्यान देना है। तो आप लोग वो वीडियो अभी क्या कीजिए, अभी आपका कल एग्ज़ाम है ना, तो अभी बस जो टॉपिक आपका अच्छा से क्लियर हुआ वो तो अच्छा है, उसको भी सुनना है, जो अच्छा उसको और अच्छा बनाना है, ताकि वो क्वेश्चन अगर आ जाए तो पूरा आप उसके बारे में लिख सके। और जो आपका क्लियर नहीं है उसको भी क्लियर करना है। तो अभी आप लोग क्या कीजिए, हेडफोन लगाइए और बार बार उस वीडियो को देखिए और सुनिए, मज़े में एकदम बिल्कुल सुनिए और याद कीजिए। और ऑब्जेक्टिव जहाँ जहाँ मैं हिंट कर वहाँ पे आपको वो चीज़ को गौर करना और याद कर लेना है थोड़ा, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाने वाला है। तो अब क्या बोलूँ मैं आगे, इतना काफ़ी था मुझे समझाने के लिए आप लोगों को, और आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि मैं कैसे ट्रिक को अपना रही हूँ और आप लोगों को बता रही हूँ कि आप लोग ऐसे ऐसे कीजिएगा, खुद से पॉइंट बनाइएगा। खेल patrkarita आ जाता तो खेल patrkarita के बारे में पूरा लिखिए, और शुरू में डायरेक्ट खेल patrkarita नहीं शुरू करना है, परिभाषा के बारे में लिखिए, उसके बाद लिखिए इसके अंतर्गत खोजी patrkarita भी आता है, खोजी patrkarita का परिभाषा ये है, उसके बारे में लिख दीजिए। उसके, इसके बाद लिखिए कि उसके बाद फिर आप खेल patrkarita शुरू कीजिए। ऐसे कीजिएगा तो आप ज़्यादा लिख पाइएगा, आपका पेपर भी ज़्यादा बढ़ेगा और अच्छा एग्ज़ाम भी जाएगा, आपको लिखने की कमी नहीं होगी। और ख़ुद से उस खेल patrkarita में भी आप पॉइंट बना सकते हैं कि इसका होना ज़रूरी क्यों है, इसके फ़ायदे क्या है, ये सारे आप पॉइंट बना के खुद से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा टॉपिक आज का, जो कि मैं क्लियर कर चुकी हूँ अपने तरफ से, और आशा करती हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा, थोड़ा हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर कीजिए आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को लाइक भी कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और जो लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं, मेरे फैमिली है यूट्यूब के, वो लोग मेरे चैनल शेयर कीजिए मेरे वीडियो को, ताकि मेरा सब्सक्राइबर जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा हो, मैं चाहती हूँ मेरा सब्सक्राइबर बहुत हो और मेरे वीडियो सबको पूरा पूरा देखे, तब मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और मैं आगे पीजी का भी वीडियो बनाऊंगी, तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें। पीजी का भी आप लोग जब पीजी में जाओ जाओगे तो कमेंट करना किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। तो इसी तरह जैसे अभी सेमेस्टर में बना रही हूँ, सेमेस्टर वाइज उसी तरह पीजी में भी बनाऊंगी। और पीजी का मेरा सिलेबस ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, जो आप लोग देख सकते हैं एग्ज़ाम देने के बाद। अभी तो टाइम नहीं है आप लोगों के पास। सो, इसी तरह मेरे चैनल को मुझे प्यार देते रहें। So thank you for watching and keep watching. सभी को मेरे तरफ से कल के एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। बिल्कुल अच्छे से एग्ज़ाम लिखिएगा, और कोई टेंशन नहीं लेना है। अच्छे से जितना अच्छा एग्ज़ाम लिख सकते हैं, जितना साफ साफ आप एग्ज़ाम लिख सकते हैं। एग्ज़ाम पेपर में कचरा नहीं करना है, बिल्कुल साफ़ सुथरा लिखना है। So thank you for watching and best of luck.